दोस्तो ये है न्यू मारती सुजुकी अर्टिगा और आज हम बात करेंगे इसी मारती सुजुकी अर्टिगा के भीकसाई वाले वेरियंट के बारे में तो चलिए दोस्तो बिना देरी किए इस वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस काड़ी के कुछ स्पेसिफिकेसंस की, तो इस काड़ी में आपको 1462 सीसी का फोर सिलेंडर का इंजन देखने को मिलता है, जिसमें कि अगर पावर की बात करें तो 101.65 बीचपी की पावर 6000 रपीम पर, वहीं गर टॉर्क की बात करें तो 136 सेनेम का टॉर्क, 4400 रपीम पर आपको इसमें देखने को मिलेगा, इसके अलाबा इस काड़ी में आपको 7 सीटर की सीटिंग कैपिसिटी देखने को मिलती है, और ये गाड़ी 5 स्पीट मनुल ट्रांसमिसन के साथ आती है, साथ ही इसमें आपको 45 लीटर का फ्यूल टैंक द जार रूपए, जिसमें आपका आर्टियो चार्ज इसी एक सोरूम प्राइज में जोड़ेगा 85,410 रूपए, वहीं अगर आप इस काड़ी का इंसोरेंस करबाते हैं, तो उसका जोड़ेगा 46,701 रूपए, यानि कि सभी टैक्स और चार्जेस इंक्लूड करने के बाद, इस काड़ी की टोटल आन रोड प्राइज निकल कर आती है रायपूर सिटी की 10,81,111 रूपए, अब दोस्तों ये प्राइज जो है तो रायपूर सिटी की है, लेकिन अगर आप इसी काड़ी को किसी अधर सिटी से खरीदेंगे, तो इस काड़ी की प्राइज थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है, तो अब नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा कि आप इस काड़ी को कि सिटी से खरीदना चाहते हैं, अब दोस्तों अगर आप इस काड़ी को अगर फाइनेंस करवा कर लेते हैं, तो इसमें मैं आपको तीन फाइनेंस प्लान बताऊंगा, सबसे पहले ह अमाउंट 7,35,000 रुपए का बनेगा, और इसमें आपकी हर महिने की किस्त बनेगी 12,119 रुपए की हर महिने की, और इसमें आपको टोटल अमाउंट पे करना होगा 10,18,000 रुपए, लेकिन वहीं पर अगर आप इस काड़ी को के बलग 6 सालों के लिए फाइनेंस और इसमें आपकी हर महिने की किस्त बनेगी 13,534 रुपए की हर महिने की, और इसमें आपको टोटल अमाउंट पे करना होगा 9,74,000 रुपए, अब दोस्तों हम फाइनली लास्ट में बात कर लेते हैं कि जिन लोगों को इस काड़ी का फाइनेंस के बल 5 सालों के लिए करवा और इसमें आपकी हर महिने की किस्त बनेगी 15,535 रुपए की हर महिने की, और इसमें आपको टोटल अमाउंट पे करना होगा 9,32,000 रुपए, तो दोस्तों यही थे न्यू मारती सुजुकी अर्टिगा के भीकसाई बाले वेरियंट के न्यू प्राइस और उसके फाइनेंस डिटेल, तो दोस्तों यही वीडियो आपको कैसी लेगी कमेंट में जरूर बताईएगा, और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा, धन्यवाद